जोहार काकी आप कैसे हैं? सब ठीक है, तुम कैसी हो, कहां जा रही हो? काकी, हम ललीता दिदी के पाह जा रही है, वो उत्पादक समू की अध्यच है ना, तो उत्पादक समू के बारे में कुछ जनकारी लेनी थी अच्छा अच्छा ठीक है, तुम जाओ, उधर से लोटते समय, उत्पादक समू के बारे में मुझे भी कुछ बताते जाना, भूलना मत, ठीक है? ठीक है काकी, वहाँ से वापस आके आपको सारी जनकारी देंगे, जोहार काकी, ठीक है, जोहार जोहार जिदी, जोहार बूलो कैसे आना हुआ? अरे जिदी, भूल गई क्या? आज उत्पादक समू का बैठक होने वाला है, और अध्याज जिदी, आज हम लोग को बुलाई थी कुछ जनकारी देने के लिए, आज कोसर अध्याज जिदी भी तो आने वाली है, हाँ जिदी, हम तो भूली गए थे, अशर को हम भी चलते है चलिए, चलिए, जन्दी चलती हूँ जिदी, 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 आई, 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 आप आपका ही इंपिजार कर रह से आई, बैठी, बैठी दिदी आप उस दिन बोले थे ना और पादक समो की संरचना और पदधिकारियों के जिम्मेदारी के बारे में कुछ बताएंगी? हाँ दिदी हम भी जाना चाहते हैं कि इसकी संरचना क्या है और वो कौन-कौन से परीधिकारियों होते हैं और उनकी क्या क्या काम होते हैं अरे नहीं नहीं ये पद अधिकारी तो गाउं की ही चैनी दिजियां होती है और गादक समुने कुल ती पद अधिकारी होती है अध्याश, सची और पोसा अध्याश यहां अध्याश का जिमेदारी सबसे बड़ी होती है और सची और कोसा अध्याश इनी जिमेदारियों को पुरा करने में अध्याश का सहयोग करती है और जिदी ये कारी-कारी समिति और आम सभा में कौन-कौन होते हैं और इनकी क्या-क्या काम है मैं सब बताती हूँ, परिशान मत हो, कारिकारनी समिति में तीन रूप समितियां होती है पहला योजना एवां निगरानी समिति, दूसरा खरीद एवां वीपनन समिति और तीसरा आजवी का समिति इन सभी समीतियों में 3-4 सदस होते हैं और इनके कारी को सचार रूप से चलाने में मदद करते हैं आच्छा दिदी आज आप लोग अध्याज की जिम्यदारियों को विस्तार से जानिये फिर अगले बैठर में अन्य पदादिकारियों के बारे में बताईएं पहले अध्याज दिदी से ही इनके जिम्यदारियों के बारे में जान रहते हैं हाँ हाँ आज मैं अध्याज की जिम्यदारियों के बारे में विस्तार से बताती है उत्पादक समू का बाइठक का आयोजन और अध्यक्ता मेरी सबसे महत्कूल जिम्यवारी है दूसरी जिम्मेवारी है अन्य सदस्यों के कारियों से जुड़े निर्ने लेने में उसका सहायता करना तीसरी जिम्मेदारी है सभी समित्यों को उतपादक समु से जुड़े उद्देश को पाने में उनकी सहायता और मार्ग दर्शन करना अच्छा दिदी, अध्याज का पड़ तो बहुत जिम्मेदारी वाला होता है? हाँ ये तो है और चोथी जिम्मेदारी है समू का सभी कारियों का निरच्छन करना इसके अंतरगरत अध्याज उद्पादक समू के विभीन कारियों की समिच्छा एवं जाज करती है थाकि जरूरत पढ़ने पर इसकी कारवाही और माल दर्शन कर सके अच्छा दिदी इतनी सारी बाते है अध्याजपत की पाच्मी जिम्मेदारी है विभीन मंचो पर उद्पादक समू का परतिनी जिम्मेदारी है उद्पादक समू के विद्देशियों को वापसी सह्योग से सुनिचित करना बहुत अच्छा दिदी, आज में बहुत सारी जनकारी मिली अगले बैठक में आप अन्य पधधिकारियों के बारे में जरूर बताईएगा हाँ दिदी, हम इसकी पूरी जनकारी चाहते हैं ताकि निश्चित होकर उपादक सम्मूँ से जुड़ सके और अन्य लोगों को जोड़ने के लिए प्रेजित कर सके हाँ दिदी, आज हमें बहुत अच्छा से समझ आ गिया चलिए दिदी, काकिक पाजी तो चलना है उनको भी तो सारी जनकारी देनी है आप लोग तो बहुत धन्यवाद दिदी अगले बठे को आप लोग फिर से जरूर आएंगे हाँ हाँ दिदी जरूर आएगेगा हम आप लोग को और भी जनकारी देंगे धन्यवाद लाति झाएगे जरूर दिदी जरूर आए家 कर दो कर दो